Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको Raglan स्लीव्स वाली स्वेटर का बटन पट्टी किस तरह से बनाते हैं वो बताऊंगी। तो सबसे पहले इस तरह से जिस साइड हमारी बटन पट्टी है वहाँ से हम नीडल में इस तरह से इसको हैंग कर लेंगे। और इसको हैंग करते टाइम हमें ये ध्यान रखना है कि जो रॉन्ग साइड है वो हमारी साइड है और जो राइट साइड है वो मशीन की साइड है। तो इस तरह से हम सारी नीडल्स को, इसको ना ही ज़्यादा लूज़ रखना है ना ही ज़्यादा टाइट रखना है। नॉर्मली हम इसको इस तरह से सारा जो है वो हैंग कर लेंगे बिना स्ट्रेच किए हुए। जितने फंदे आएंगे उतने हम इसको इस तरह से बना लेंगे। इसी तरह से मैं ये पूरा बना लूँगी, फिर दिखाती हूँ। इस तरह से मैंने ये पूरा लगा लिया है पूरी स्ट्रिप। अब हम कैरेज को फाइव नंबर पे सेट करेंगे और ये वाला बटन भी कोई प्रेस नहीं करना है। फिर हम सिलाई लगाएंगे इस तरह से। मैंने एक सिलाई लगा ली है, ये दो, जितनी चौड़ी आप स्ट्रिप रखना चाहते हो उतना चौड़ा आप बना सकते हो, पर मुझे इसमें बटन पट्टी बनानी है। तो अगर मैं ट्वेल्व सिलाइयों का बटन पट्टी बना रही हूँ तो इसमें मैं सिक्स सिलाइयों के बाद इसमें बटन होल बनाऊँगी। फाइव। अब मुझे यहाँ पे बटन होल बनाने हैं, तो बटन होल बनाने के लिए मैं पहले फंदों को डिवाइड कर लेती हूँ जो मुझे उल्टे बनाने हैं, बाद में निकाल के बनाने होंगे, लेकिन अगर हमने जाली बना दी तो उसके बाद वो नहीं बनेंगे। तो इसीलिए मैं जो पीछे वाले फंदे हैं उन्हीं में जाली बना रही हूँ इस तरह से। और मैं काज जो है वो पास पास बना रही हूँ बटन होल, ताकि क्योंकि मुझे ऊपर ऊपर ही बटन चाहिए, नीचे में बटन नहीं लगाऊंगी। तो इस तरह से मैंने ये जाली बना ली है। जो पीछे की है खाली निडल उनको भी हम आगे कर लेंगे और जो बाकी की पाँच या छः सिलाइयाँ बची हुई है उनको फिर से हम लगा लेंगे। इस तरह से ये हमारा जो है वो कंप्लीट हो गया है बटन स्ट्रिप। अब हम इसमें एक लास्ट सिलाई जो है वो लूज़ नंबर पे बनाएंगे, तो टेन नंबर पे सेट कर लेंगे पहले कैरेज को और सिंगल सिलाई लगाएंगे। इस तरह से ये हमने लास्ट सिलाई लगा ली। अब हम नीडल्स को डिवाइड कर लेंगे। जो जो नीडल हमें बिना ऐसे निकाल के बनानी है उनको हम आगे कर लेंगे इस तरह से। लास्ट में जैसे हमने जितनी सिलाइयाँ लगाई थी उसमें से एक सिलाई कम वो निकालनी है और इस तरह बना लेंगे हम इसको निकाल के। फिर तीन नीडल का गैप देंगे और फिर से एक नीडल इसी तरह से निकाल के बना लेंगे।
फिर से तीन नीडल का गैप और एक निकाल लेंगे। अगर आप बिना कार्ड वाली मशीन को चलाना सीखना चाहते हैं तो उसके लिए आप मेरे दूसरे चैनल Kritika creation को सब्सक्राइब कर सकती हैं। उसका लिंक मैं आपको सब्सक्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। पूरी बटन स्ट्रिप में ऐसे ही आप इनको बना लेंगे। तीन नीडल्स का गैप देना है, फिर एक नीडल को इसी तरह से निकाल के बना लेना है। इसी तरह से बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ पूरा। इस तरह से ये हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम नीडल्स को बंद कर लेंगे तो वो उसके लिए हम इस तरह से करेंगे। पहले थोड़ी नीडल आगे की और लैच टूल की हेल्प से इस तरह से एक एक नीडल को हम इस तरह से बंद कर लेंगे। सारे फंदे हम इसी तरह से बंद कर लेंगे। इसी तरह से हम ये पूरी स्ट्रिप तैयार कर लेंगे। दोनों स्ट्रिप ऐसी एक स्ट्रिप में हमारा बटन लगेंगे, इसीलिए इसमें उसमें हम काश बटन होल भी नहीं बनाएँगे। तो इसी तरह से हम दूसरे स्ट्रिप भी तैयार कर लेंगे। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.